परंबीर कौरती पुस्तक है रंगली वाटते तुर्दियां सुचजी ते तनारे जीवन जाच पहला लेख है राहे राहे जांदियां इस जहांदी नक्ष नुहार नू सोच सुहपन परदान करन विच अध्यापकांदा वडमुला योगदान है जिसनू कदाचित अंडिठा नहीं किता जा सकदा जापता है कि इस गल्दे प्रती सुचेत तना शायद असी पहला भी हुन दे हैं पर जियों जियों लंगया जान्दा समां बंदे दी सोचनू वदेरे संजीत दा रंगत परदान करदा है इस सच्चाई होर भी शिदतनाल मैसूस होन लग दी है इता सारे मंदे हैं कि किसे दे सब तो पहले अध्यापको दे मापे हुन दे नहीं ते पहला स्कूल कर हुन दा है जे को ये सोचे को दियां प्राप्तियां केवलू सेधी निजी मेनत जां सूझ बूजदा सिटा हन ता एक ख्याल महज एक परमतो इलावा और कुझ भी नहीं लबतां विच्चो निरी पूरी साधी केड़ी कमाई है ता पता नहीं पिछे किना को बचेगा ये ज़रूर है कि माप्यां वोलों दरसाई रात ये तौरत रिक्यांदा लाग बंदा तदे उठा सकता है जे उचित समेते उना तो मिल दे निर्देशानों बंदी एहमियत द ले बंदा जाई वाट दा कुछ फासला ता मापे बच्चे दा हत पकड़ के वी तै करवादन दे नहीं पर अखिर एक दन बच्चे नूँ अजाद वी ता करना हुंदा है ना उसनू अपने पैरां ते खड़ा हून जोगा करन वास दे फिरे बच्चे दे निर्बर करेगा क्यों आ नुसे गड़ी राद पांदी बंदा है जाओ दे किसी होर बदल चंगी रेजा माड़ी नू तरजी दन्दा है सारे माप्यांदा है सुपना हुंदा है कि उना दियोलाद सेत मन्द नेक ते लाइक बने उना दा ते अपनान ना रोशन करे इस जीवन काल दोरान काम्याबीदियां सिखरानू चोई अजञ्यां खाशानू साकार रूप देनले ही मापे अपने बच्चयानू मुड़तों वन्सुवनियां सिख्यामा देन्दे रंदेने वस लगदेयां कोई मौका आजाईनी जान देन्दे जड़े कुछ वदेरे सुचेत हुन्देने उना दे अपने अमलवी इन बिन उना वलों दित्ते जान्दे निर्देशांदा प्रतिबिंब ही हो निबड़ देने वैसी अज़ाई हालात दोहां तेरानले ही लाहिवन साबत होया कर दे हाद मापे इस गलों शांत सोखेती बेफिकर कि उनानू कोई दोरे माप दंड नहीं अपनाणी पहरे बच्चे दुबिदा ते दुचित्ती दिवास पैणू बच जान्देने कि आखरोनां केडे रा पहरे जेडे मापे दस देने जा जिद्धरो आप असल विट दुरे जान्देने अजे मापे दसम जो अपनी अलाद ते अगलियां पीडियां दे लैवी आ दर्शोन दा मान प्रापत कर लेंदे हा जेस टांगनल साड़े मापे इस ग्रय ते रहन दियां विचर दे हन वन जाने वेची सानू पर बावत कर दा रहन दे कई वेर सानू कई पता नी हुंदा ते यसी की कुछ सिख भी लेंदे हा बाद इच बड़ी हैरानी भी हुंदी है कदे था ये वेख की कुछ कू गलाता जेंगाने जो मेरे ममी दे पता जी दियां सान जी आं सान दोवी मापे बहुत सादा नेक समय देपा बनते असूला दे पके सान सफाई बहुत पसंद कर दे सान निजी सफाई वालवी बहुत त्यांसी ते जेड़ा वी काम कर दे सान बस वेह के जापना, जिवे कोई कसर बाकी नहीं रही, इस तो बेतर होई नी सकता सी, दोवी मापे सदा किसी न किसी उसारू काम चरू जे रंदे सन, मम्मी चाडन पकॉण दे माहिर सन, पॉस्टिक दे सुवाद खाना त्यार करन दाओ ननू जनून जया सी, मौलेक था भी ब सुवाद सबजीयां ते कई मिठे लूने पकवान बनों दे सन, मैनू ता आम ही ये परतित होंदा सी, के मेरे मम्मी दे हत्थांच कोई जादू है, जे सदकाव आम जे वस्ता तो बे हद खास खाना सौखें त्यार करन दे सन, खुराक दे बारे आम ही आख दन दे सन, सिर्फ सुवाद पिछे नी खाना हुंदा, सुगों चीज दा गुण वेखी दे, आलस नू मैं कदे उना दे नेडी में टुक दे आँ वेखिया, जे कपडे तो ओके सुखने पौंदे, ता वक्खरे ही दिसने, एक दिन साधे ग्वांडन आंटी आख दे, प्यांजी इंज लगद जिमें तुसी कपडे प्रेस करके सुखने पाई हो, ते चमक दे किनने पाई में, एउना वेले आनिया गल्लाने, जदु अजे कपडे तो ओन वडिया मशीना करां विच नहीं सन पौंचिया, सिलाई कडाई जा बुनाई दा जेडा काम करना, बस वेक्रुन वडे ने उना द्वारा की ते हर काम विच्चो मेनत ते लगंदी चलक स्पष्ट नजरी पैजान दी सी, जिम्मे वारी वी बहुत समय देसान मेरे मम्मी, सारा दिन हर काम नूंकडी वी के लोड ते मौके अनुसार ने प्रेचार देसान, वेले दी नमाज ते को वेले दियां टकरां ए अखान में अपने मम्मी कुणोई सब तो पहला सुनियां, कदी एक दिन वी मैजया नी वेख्या जदों समय से रोटी सबजी दो दिचा ज़ा कोई होर लोड दी चीज द्यार ना हुई होवे, किसे परवार दे मेंबर ने ये अख्या होवे कि उता लेठ हो रहा है ते सकर के उखानां बिना लियां जा खायां जाएगा, स्वेरे चार साटी चार वजे उठ्टना उना दा नेम सी, दुपैर समे ठोंका लण मगरूं, मुड कम विच जुट जाना ती रात नुवी हैं समे सिर्सोना, दिन समे आमी कम कार्चुरु जे होन समे उनानु अपनी नाली सम वादर चौने आं गुर्बानी विचों, अनन्द साहब दिये तुक बोल दियां सून लईदा सी, ये सरीरा मेरिया, इस जग में आये कै, क्या तुद कर्म कमाया, इच्छु जिमे जिमे अपनी समय दापदर उच्चा हुंदा गया, आमी ये मैसूस होना कि सच ही मनुख दे रूप विच इस तर्ती थे आउना कोई एमी कि में नी, सुगों उत्तर दायत्त वदी गाले, इक वर ममी को लिक नेडे रंदे आंटी आए, क्या लगे, मेरे किट्टी निकलिये, उन सारियाने मेरे कारोन है, मैनू तब बड़ी चिंता लगी हुए, कि सब ठीक हो जाए, ज अजया कम करनाई क्यों हुए, जिस नले इनी चिंता फिकर लग दी हुए, एक सुचजी जीवन जाच बारे ममी देखोल जमे अंगें तु गुर सान, असी आमी वेख लेंदे आं, कि लोकानू आण मंगेसला मशुरे देन दा काफी शौक हुन दे, पामे पूरी गल पतावी न हुए, मैं अपने ममी नू एक काम कर दे, कदी वी ने वेखिया, ओजय विहार नू असब्या मन दे सन, ओआख दे सन दूजे बंदे नू कदे वी मूरख नी समझना चाईदा, नाई किसे ती हसना हुन दे, अपने ले ता हर कोई स्याना हुन दे, शायद इसे सुबासद क मैं अपने ममी दी किसे नाल कदी वी रिष्टेच फिक पेंदी नहीं वेखिया, ओपने काम वल त्यान देन चुग देरे विश्वास रख दे सन, ममी पहरावे बार्यामी आख दे सन के बंदे कुल कपड़े हुन तक अट बड़े हसाबना, जड़े सांबने सोखे हुन, पर फिरोनानू रख्यावी साफ सुत्रा जावें, वो आप इस गलोते अमलवी कर दे सन, मुटाप्पे दे बारे उना तो आमी सुन लेना, मुटाप्पे तो मैनू बहुत डर लग दे, इक दिन सर्दियां दे दिनाज रात नू सौन तो पहला ममी अपने ने मुताबक गरम पा नी संबाल कर दे, जिनी होन कर दियां, तब मेरे दांद नमे निरोई पै होने सी, दिक्के होन दियां कदे दुद पीके इंजे सौन जाईदा सी, कदे कुछ खा के, इना गल्लांदी परवाई नी किती कदे, पिता जी बहुत तेज तुरंदे आदी सल, इस बारे को चुन त मेरे बच्ची में समय दे नाल तुरंदी कोशिश करदा रहना, उन्ज समय दे इन्ने पाबंद सन के दांगरे जाईदा से, समा अजाईं तो काई ने सन जान देंदे, मेरे जनम समय हर्याने वेच सरकारी हाई स्कूल दे हैड मास्टर सन, अंग्रे जी दे काबल अध्यापक बे हद लायक ते मेंती सुबादी मालक स्कूल चुपड़ाँ देता पिताजी पावें इंग्रे जी सन, लोड़ पैंते गणे तविच्वी विदी आर्थियां दी बाहु भी मदद करदा दे सन एक दिन शामनों एक दस्वीं जमार्दाव दे आर्थिक स्वाल लेके पिताजी के उला गया आखता हैड मास्टर साब या सवाल अंग्यां भी ना आवें, फिर कंग्यां आवें गो फिर जदो पिताजी ने इस स्वाल उनू समझा देता है लड़का बोल्या या तो जी घणी कमाल होगी पिताजी स्वक्ते उठके सारे काम एन शांतरी के नल में प्रेचाड़के जान दे समय तो पहलां तियार बैठें दे सान स्कूलों आके भी कुझ अराम करके किन्ने ही अर्थपूरन काम सौन को पहला बहुत लगननाल करते सान इना विच्चो एक कम मैंनू पुड़ा उन्दा भी हुन्दा सी पिताजी दी सोज अंतादी आशावा देते विज्यानक सी सदा चड़दियां का लांच रहना गुर्बानी नेम नालते समझ के पढ़ना उन्दे पक्के असूला मिच्चो एक सी उन्दी रहनी बैनी विच्च निमरता थे सोच से लिके नू स्रेष्ट स्थान हासल सी उत्तम ते मियारी साइद दे बहौत कदरदान सन उन्हाने अपने जीवनकाल दौरान बेशुमार पुस्तकां तुफे वज्जो देतियां मैनू आमी किसे न किसे तो सोणनू मिल जान्द है तो अड़े पिताजी ने मैनू फुलाणी किताब देती सी बहुत वदी है असी साम के रखी हुई है होर वस्तादे नाल पुस्तकांदी जड़ी संबाल पिताजी करदे सान उवी एक मिसाल इसे सोने कागस दी जिल्द चड़ा की एन साफ सुतरी हता नाल किताब नू छोणा मेरा कोईवी काम वेख के जदो खुश हुन दे सान एक दम मो निकलना शाबाश मेरे बच्चे मेरे लिए शाबाश सब तो वड़ाई नाम हुन दे से जदो मैं उना दे नाल स्वेरे पैदल स्कूल जाया करदी सान तरस्ते चतुरे जन्देयां बेश उमार आम ग्यान दियां गलनां दस्ते जन्दे सान ये समा मेरे लिए सदा वड़ मुला ते अपुल रहेगा मैं पिताजी तो निकलना विश्यां ते इसे समय विट जानकारी हासल केती जो आज तक मेरा साथ निबा रही है आमी कोई होर बच्चेयां ने वी साडे नाल राल जाना पिताजी दे मुँँ आमी सुन लईदा सी परिया उस दा जानियें जिस दा तोड चड़ें मेनत काश ते किर्ती लोकां दे बारे मेरे पिताजी दे बहुत सपष्ट विचार सन ओ आग ते सन के एकताई लोक बहुत इज़दे हकदार हुन देने ते दुजैनानू की ते कामदाय उन्जान इवजानना मिलन वीच देर हर्गिस नी हुने चाईगी तेही लोक हुन्देने जो कामनू ठीक तरा नालने प्रेचाडंदी सूरत विच बनदी उजरत नालों कुझ वद्धू इनाम वज्जों लेन्दी योग वी हुन्दी है आप पिताजी नू मैं उप्रोकत कथंते अमल कर देयां आमी वेख लेन्दी सा अंगिन तेस्तरा नियां बाता हां जो माप्याने स्पष्ट रूप्च कथे दसियां ने हुन्दियां पर सेजी बगैर किसे उचेच दे उनादे अंग संग इस जीवन पंद ते राहे जान देयां उनादे किसे मौके ते कीते टिपणी तो जा उनादे जियोन शैली नू वेके सिक्षण नू मिल जान दियां ए जीवन जुगता जदुएं उहो जे हालाद दे दरपेश होई दे ताप मुहारी चेते अंच चंगेर विचो निकल किया अपनियां सेवा मां पेश कर दियां इक वारता बंदा दंग रह जान दे इनादे इंज हाजर होन दे फिर शुकर गुजार भी हुन दे उना दा इस तराँ वेडे ते बॉडन लई ते ए पर केरिया मापयां दी गयर हाजरी विचोई उना दे हाजर होन वर गया सास दे जान दे ते कदे इससे तरा मापयां वलों दरसाई राते तुरे जान देयां बंदा चे ते यजई अवस्था ते पुझ जान दे के किसे मौके कोई वाकफ टिपड़ी कर दे ये ता तुसी नहीं तो अड़े पिता जी बोल रहे जै या फिर आज ता तो अनुवेह के तो अड़े मा दा कई थामा, हालता, ते संगी साथियां तो बहुत पर बाब को भूल दा ते बड़ा कुझ सिख दे असल वीचे अमल आज जीवन जारी रहें दा है इस किसम दे तजर्बी हर किसे दे निजी ते नवेकले हो सकने हैं सब कुझ दे बाब जूद मैसूस हुन दे के मापयां दे कीते दा मुल पा सकना, जा रिण चुका सकना संब भी ने, दुरुस्त ताई ही जापदया के विर्सेच प्रापत होई मूल वेच कुझ चंगा-चंगा करके, गुणा तुमक वद्दा करके, मापयां दा सेर्ब मान ना लूच्चा किता जावे, उन्च मापयां इस गाल एक कोशिशां सद्का निरंतर जारी रह सकता है, तानुवा परम बीर कौर्दी, फुस्तक रंगली वाड़ते तुर्द्यांदा, दूसरा लेख है, चानन वंड़ता तोफा परिवार्दे जिया नालता सनों एक खास के संदा लगाओ हुंदाई है, पर समापाके, कर्च लगे, बिर्क भूटे, फुल पौदे थे तो तके, उत्थे फेरा पौदे, पंची, तितलियान, जुगनों पे पोरे आद्वी, अपनी परिवार्दे महत्त पूरन सदस्चा पर्लाक पंदेवे, वैसे जिन्नेस तरती उते जीने, सब नादे आपो अपनी विचार ते अपनी द्रिष्टी कौन, मैनू अपनी निकी जी बगीचीच लगया इकिक पौदा, अपना बाद नेडला मित्तर, तेही तैशी पास दा, सारे पौदेयां फुल पत्याने अपन इना सारे आंदी साम संबाल करनी, खात पौणी, गुड़ी करनी, पाणी देना, कदे इनानू पूराइश नान करवोना, ते पिच्छो इनानू लिश्क के चूम देयां विक्णा, रूनू इक अद्पुत खोशी नाल सर्शार करन्दा सबब बन्दै। स्वेरे उठके जदों सब तो पहला, बार निकल के ना नित्विक्स देती मौल दे, हरे परे मित्रांकोल जाईदै, ता परतीत हुन्दै जमी हर पासियों, शुब स्वेर दे सुनेहे आ रहे हां। चमेली ते गेंदे दे फुल अपनी मैत मेरिवल पेज़ दे हां। गुल्दोदी, फ्लोक्स, पैंजी, केलेंडुला अद्वी, खिडखेडा रहे हुन्देरी। पिले गुलाब दी चाड़ी, कुझ अद खिडए ते कोई पूरे खिडए फुल्ला नू लेके खड़ी, इक होर नमी सुवेर दी आमदली, के तग होन दी बात पौंदी है। कुझ को होर कई साल पुराणे सदा बहार पौदेले। जिना ते कोई फोल्ता नहीं ओदे, पर अपनी हर्यावल नाल चोगिर्देनू सुहपण ते ताजगी परदान करन विट पर पूर योगदान पारेले। मैं इक किक करके सारियां दे कोल जाके उना दियां शुब एच्छावां कबूल दियां ते उनानू पोल्ले जे छोके शुक्रिया दा कर दिया। अजय, अजया खेडे परपूर महाल सिर्जन देले, ओता खीवे हो जान देले। इंज गुलायां बहुत संबेदन शील जो हुंदे नहीं सारी। इस सावी मंडली दा इखोर वर्नन योग मेंबर, चान्दनी दा बोटै, जो एक वड़े जे गमले विच साडेकार दे चातते रख्या। इस दे शोबा तक्रीबन पिछले तेरां कू सालां दोगदार्या। इदे मोत्ये वर्गे चट्टे फुल रात समेवी चानदी चानणी इंजलिश्क दे चिल मिल करदेने जिमें तारी हेठान ले आया आई हूं। उन जिस चानदनी दी निकीजी चाड़ी ने जिन्दगी प्रती बड़ी गंबी सुनेही अपने अपने दहाके तो वद समेदे साथ दोरान साडे परवार नल सांजे कीते में। चलो मैं इस बंदी मुल तो सारी दलगस दिया। इक दिन मेरे पाबीजी जेस सरकारी स्कूल च पड़ांदे संग। उत्थे किसे संस्था वड़े आके सारे द्यापकानू चानदनी दे पौदे करानूल जानवास्ते दे गए। पाबीजी हुरन दे अपने कार वेचे बूटा काफी वड़े चाड़ी दे रूप विच पहलन तोई मजूल सी। वीर जी दे पाबीजी चानदनी सानू तोफे वज्जों दे गए। उन्ता पाबीजीनू सेवा मुक्त होयांवी कई वरी हो जुक्के ने। असी को वड़ सारा गमला लेके इस चांदनी दे वूटेनू स्विच लगाके कार दिच्छात ते रखतेता तेस्ती बड़े चा नाल संबाल कीती। मेरे पतीने नू हरो स्वेरे पाणी देन दा नेम बनाल्या। समा पाके वूटा विक्स दा मौल दा एक फुला लद्दी लिक्की जी चाडी च तब दील हो गया। गमले च लग्या होन का केस दा फैला सी मती सी। मैं आमी इनू कितलिया मदू मखियां ते निकी गौणवाली चिडी दी मेजबानी कर दियां वेक लेन। एक दिन साडे कार दे सामने रहन दे गौणडन वेन जी ने भी मेरे कुल चांदनी दी सिफ्ट कीती। चार कु साल पहलना खबरे इस भुटे नल कीवा परिया। इया चान को मुर्जाया जया होके फिर सुक्णा शुरू हो गया। साडे कई किसंदे यतना दे बाबजूदा खरे सुक्णी गया। मन बढ़ा उदास होया। असी एदा तना उपरों ता पूरा कट दता। पर जड़ा उथे रेन गतिया। इनु थोड़ा थोड़ा पाणी पौणा भी जारी रख्या। अजे आसी के मताई नमे सिर्यों उग्गी पवे। काफी अर्साय से तरा लगया। ते परती थोण लगया के उड़ीक व्याक्थी साबत होएगे। पर एक सुवेर अचानक वेख्या के दे कट्टे मुड दे दोमे पासियों नमियां कुरूंबड़ां फुटियां होगया सन। जापे जुमी कुद्रगा कोई क्रिश्मा वापर गया होगे। वेखदेयां वेखदेयां होने इक दी थां ते दो चान्दनी दे बुटे बण गये। ते आई दिन पर फुलत होण लगे। फिर समय अनुसार दोहां ते पहला कलियां आयां जो सोणी फुलां विच बदल गयां ते समझो के चान्दनी ते मुडबहार आगे। मैं चान्दनी दा इस तरहां होसला बरकरार रखनली इक तो वद फेर तानवाद कीता। सवगातां तो वनस्वनियां हंदियांने। परे पौदा ता जापतां जिमें चानन वंडण वाला तो फई वोल। उनवी कई वार जदों हवा कोडों लंग दी। इदे पत्यानल कोई सुरुत तान छेड जांदी है। ते जापतां जिमें चान्दनी द पौदा जूम के गार्या हुवे। कदे फिक्के, कदे शोख, जीवन दे कई रांग। हिम्मत निस्चाना छडिये जेकर, कुद्रतवी तुर्दी सांग सांग। तान वाद। तीसरा लेक है, जे किते रुख बोल पै। हसी अपनी आले द्वाले रुखांदी मजूद कीती इनां द्वारा कीते जारे कम्माबारे, सोचन दे अद्धी ही नहीं। रुख, कुद्रत देनीक, क्रिश्मयां विच्चों इकनी। बिल कोले का जूब, तेस्तरती दा मान, ते शिंगार। इना रुखांद जंगल बेलियां तो बगैर इस ग्रैते जीवन दी कल्पनावी ने किती जा सकती। रुखांदे आपो अपने सुबावी हुंदेनी। कज्यानू चैल पैल पसांद हुंदी है, ते ओ, सुमोहां जा चिडियां चुग्गे नजर पैंदेनी। पर कुझ कोई कल्ले खड़े रहनों तरजी दिन्दे हुंद, वो शायद कुझ वदेरे गंबीर मनुबिर्ती वाले जा अंतर मुखी हुंदे हुंदे। सारे रुखांद ये गल सांजी है, के बोल्दे कुझ नी, सदा मौन त्यातम चिंतंच मस्रूफ नजरी प्यंदेरें। उने गल वक्री है, के मूख हुंदे हुईवी, बड़े अर्थ पूरन सुने ही, आम करके ही दिन्देरंदें। बसंत रुत्वेज फुल्ला नाल लद्दे जिन्दगी दा जशन मनोंदे रुखांदे नजार्यां तुम, कौन अपे जरै सकता। कई रुखांदे फुल्ल साडे चोगिर्देनू अपनी मैकनाल इत्थों तक लब्रेज कर छड़देने, क्यों खुशबू बंदे दे दिलों दिमागनू इक विलखांज या सरूर परदान कर जान दिया। फिरे इस खुशबू सदका बंदा चे थी अपनी अंदर, जिंदगी प्रती एक नमाँ उद्शा जयाओ उगमदा मैसूस कर दा। मेरे स्कूल दे गेटकोलिक शरीं दरुख लगाँ सी, जेनू बनस्पती विज्यान वेच अल बीजियाल ले बैक दे नानाल जाने आजाला। इस ते फुलांदी मैक जेडी रू सुवेरे बच्चयान दा स्वागत करया कर दी सी, आई देनिक अर्शी जया महाल सिर्ज दन्दी, जापता सी जमी बच्चयानू खूब लगननाल पड़न ले प्रेरत कर दी हुवे। ओ सुगंद अजवी मेरे चेतियां वेच इन बिन वसी, रूनू खेडा पर दान करनों हटी नहीं, जद के ए चार दा हक्यां तूवी वद समा पहलांदी बात है। ते हुणवी जित्थे के तेस रुख दे फुलांधी मैक जराकुवी छोके लंग जाई, मानता चाटू डारी बार के रंगले बच्पन वळे स्कूल दे मदांच पौन जांगा। जापदा जिने रबने रुखानू मुख तोर ते प्रिंद्यानू रैन बसेरा, ते सुरख्या पर दान करनले ही बनाया होईगा। रुख दे पंची एक दूजे नाल इस कदर एक मेक ते एक सोर ने के रुखानू पंचीयान तो बिना, ते पंचीयानू रुखान तो बगैर, चित्वना ही असंभव जी गाल परती थुन दिया। जदो पंखेरवानू रुखान दे पत्यां विच लुख के बैठियां, चैक दियां सुनी दे कजापता जिवे रुखान दा साथ मिले होन दी, खुशी इना तो संभी न जांदी होली। ते कई वार हवायना रुखान विचों लंग के, येनानू साज बना की, जदो कोई इलाही तों छेड़ दी है, तैना उत्ते बैठे पंची अपनी सुरीली चैच हाट नू नालड लाकी, किसे संगीत समेलन जया महालो सार गिन दिया। सांज वेले जदों सूरजा स्थोर्या हुंदै, अंगेन तो पंची याँ देच्चोंड रुखां दे उपर चक्कर लगा की, इक मन मोहकती अपोल्ल द्रिष्टा सरजी रहे हुंदै हाँ, नाली किसे वेखन वाले नू जापता है, जमें पंची उसकादर दा, इना रुख मनुख दीवी रुखा नाल मुद तो सांज रहे है कि कदे चंगी पक्की पीडी हुंदी सी, पुराणी वेले आंच के से पेंड दे विचकार सांजी थां ते इक वड़ा जा रुख होया करदा सी, आम तोर ते उसते हेठाएं कि गोडा कार जा चारस चबूतरा बनाया हुं उत्य वड़्यां ते बच्यांदार औणत मेला लगवी रहाना, वच्यांने उस रुख दे ठंडी चांती बजूरगांदी निगरा नी हेट, कई खेडां खेड़निया, ते वड़्यांने कई विश्यां ते विचारांदा आदान पर दां कार रहाना, कई दुख सुख जे किते जांदे संग, कैस मस्यामां दी हल, सेजे लब पेने, समझो के रुखां कोल कैयां दी पेत जमा हो जाया करदे संग, कै कटनावां दे चेशम दीद गवावी बन दे संग. खास्त ओर ते पिंडावेच ता पुराणे वक्तांच हर कारदे वेडेच तकरीबन एक रुख उगाया वुन्दा से, रुख दी मौझूदगी ने कारदी सुंदरतानू चार चान लाचुदने, परवारने इस्ती चाहेट मंजी डाके सोणा बैणा, उनुख दे द्वारा इ जात कीते गई एसी ते पक्खे, हुन आलरुत्ते किसे संग्णे बिर्च दी चान दे सुख दे तर नेडेवी नी टुख दे, उसे बिर्ख दे थले बैके सारे जियाने रुटी टुख खालन, रुख दे बच्याने पींग वी पैजानी हैं, जो उना दा वदिया मनो रंजन करदे, इक पासे डंगर वच्छावी चाना नंद मान लंदा सी, रुख दे बहाने पंचीवी उत्याके रोण की चपना हिस्सा पोंदे सां, कुल मिला के बड़ा स्कून ते टिकाज या परदान करन वळा महौल सिर्जय जान दा सी, साचताई ये के ना रुख दे आद काल सुमर्पत पावना नाल मनुख दे अंगेंत काम सुवारेले, स्रेलले वस्तरां तो इलावाए सदा फोल फालते चारन पकौन खातर बालन मुहिया करदे आए हां, इना तो प्रापत हुंदी लकडी मनुख दे कारते दफ्तनाद विच वर्ते जान दे साजू समान नू बना सज्जावती कमाली लकडी दी किती जंदी वर्तूं दाजकल कोई अंत मैं, सारे जीव जंतुआं दे साल एंड ली हवानू साफ करंदा जे माता लियाई विर्खाने हुयां, बन्दे दे लिखन पड़न ली कागजवी लकडी तो इंग बनाया जंदा, जदों तर तीनू औ अददकार से धंदे लें, फिर जे मी बहुत ज्यादा प्याजान ता जमीन नो खुरंतो भी एही रोक दे हुआं, जे किते किसे मनुखी वसों दे नेडे बिर्खा दे चौंड खड़े होनता है मनुखानों सुनामिया तक तो बचा लग दे लें, जीवानों शोर, परदू चक खड़ने रियाद हंडा केवी, हर कोर आये होयेनू सुरख्या परदान करंद यार चिरन देलें, जे राद याले द्वाले रुख मौजूद होन, तक किसे मन्जल वल तुरे जान दे राहीनू, वो वाट उजार सुन सान लगणों हट जान देलें, यो दा मन परचावा क करंदा बहुत कारगर साधन जो बन जान देलें, वो परोकत सारीयं गल्लानों चितार के रुखांदा मनुखांदे नाल किस कदर लगाओ है, साफ जाहर हो जान देलें, रुख बहुत सोजवान, फ्राख दिल, ते असूलां दे पके भी देलें, अपने सारे कमानों बड़े सुचजे तरीके ते ठर्मे नाल में परेचाडन दे अब दी, एक कनून कदी नी तोड़ दे, सदाईक का नुशासन वेच विचर दे हैं, तेस गल्ते मान भी मैसूस कर दे हैं, होर अन गिंत गल्लां दे नाल रुखांदी जीरांद दा जिकर भी गुर्बानी चांगा, जे दे चोगिर्दे दी सजी, संवरी, नक्ष्नुहार, ते वातावर्न दी सेथ, इना मूख का मियांदी ही मुथाज, इस काइनात दे सुहपन दा सबब बन दे, इत्थे तुरे फिर्दे सारे जीव जंत भी अपनी होंदले इना लाजवावरुखांदे मिर्बर कर देले, जी निरंध तर मिल्दी, प्रेदना सदका आम ही मुली है, पर इस सब कुछ दे बावजूत, अजो की जोन शैली ने रुख दे मनुख वित प्यादा कर गिती है, आजकल बिजली दी होन सदका बंदा कंक्रीट दे बने बंद कमरियां जो गई रह गया, होर ता होर बंदे ने प और परदूशन ही फ्यला रहे है, ये केनी दौरते क्या जा सकता है, कि रुखां दी मनुखां प्रती वफादारीती कोई शंका नी कीता जा सकता, इस तर्ती दे बावध होब सूरत जम्मेवार बशन देले, इना दे परुख कारण गेंट दे बेश कीमत ने, ते इना दा अजय विट, इस तर्ती दे सब्तो तमक्वांदे जीव, मनुख तो यास किती जांदिया, कि उदा रुखां प्रती विहार, मान ते शुक्राने दियां पावनामा ना लब्रेस होगे, पर अफसोस, अजय हो ने गया, इना द्वारा किती जारी नेकीनु अक्सरियन गोड़ प्रती उक्काई अवैसला होया, होद गर्ज सोच देवास प्या, आप उवी मशीनी जया बनेया प्या, सम्वेदन शीलता, उदे वित्तीरे विच्चों कताई मन्फी हो चुकिया, ते थो तक के उनुँ शाय देवी ख्याल नहीं, कि रुखांदी संबाडु ते उदी अप तवर्न ते मौसमा वेच बड़े विगाड प्यादा हो चुकिया, इक हरा परा रुख किते सडक देखंडे खड़ा, कदे रायानु तप्ष्तों राहत दिवाणले चांपरदान कर रेया, ते कदे किन मिन हुंदी वेच चतरी बनके, अपनिया सेवावां पेश करके, अगला दिती जान दिया, विचारी रुख दा किन्ना साख उटदा होईगा, ते सेख भी असैंड योग, उन्ज भी जिन्ना परदूशन कीता जा रहे है, उन्ना साफ कर सकना, रुखां दी सम्रथा तो ता हैवी बार दी गल, अते इसी करके बंदा नित द्याड़े नमिया बिमारियां से हेड रिया है, कदे कोई मान मता रुख किसे खेत विच उपर नू सिर करती, जिवे इबादत करन दी मुद्रा विच मगन खड़ा हुंदा है, उस दी मौझूदगी नू नजर अंदास करके, खेठा खेत विच खड़े नाड नू अग लगा दिती जान दिया इस परकेरिया विच मजबूर रुख दे पत्ते चुलस जान देने, ते कदे तनावी सार जान दा, मुर्के उसे रूप विच उण्दया रुख नू किन्ना समा लाग जान दा, उदावी ता खेडे खेडे हरे परेरे केती साफ हवा विच साल नढ नू दिल करदा होईगा कदे जंगल च खडे बिर्खानू दावा नल वर्गी आफदा सामना वी करना दा जान दा, इंज अचन चेती किन्ने बिरक साड चुलस जान दे हैं, रुख दे प्रती सम्वेदन शील्ड रवया अपनोना समेदी लूर, बिर्खान दे कदर्दान बणियां इस ग्रय दी सु नैतिक ते सब्याचारक कदरां के उन्तानू मुड़के सुर्जीत केता जा सकते हैं, इना परुपकारी रुखांदा देनां तासी नहीं दे सकते, पर्चंगा होवे जेसी अपनियां ओनवलियां पीडियानू वर्तुवद रुखानाल हरी परी, ते शिंगारी होई तरती विर्ष से विच दे के उना दी योग, उना दी योग रहन उमाई करिए। इतिहास गवा है के मुड़क दीम तो ही जीव जंत समय समय अपना रूप, आकार, रहन सैन दे टांग, ते तौर तरीके अपने आले द्वाले, आबो हवा, ते हालात मुताबत तब्दील कर लंदे एहाँ, एन इहो काम रुख भी करते हैं, कदेता जाता है के ते हालातों पर बावत होके, ये बोलनी न लगता हैं, उन तक ते साडेवलों कीतियां जा रहे हैं, गैलियां ते जियातियां चुप चुपी ते सैन कर दे आएंगी, पर आखर हर गल्दीक हद दुदे, जरा जे के ते सची रुख बोलना शुरू कर दें, ये मुर पिछे नी वेखाल लगे, गल गल ते तिखे प्रती करमजार करया करने ले, फिर जे कोई मनो किसे बुर्ख दे नेडेवी टुकेगा ते शायद आख दें, चले जाओ ये तुदे, मैं तांग आचुक्यां पोड़े अबती रेते, उन मेरे कुल कुछ नहीं तो अनुदें ले, इस संभावना तो मुन करनी होया जा सकदा, क्यो अपनिया टाणिया ते पत्रानों सुमेत लवे, अपनी संगनी छान दें तो इनकारी हो सकदा, एक ख्यालवी मानवेच आर्या है, कि जी एक रुख जया कदम ते बंदे कोड कान बंद करन्तों इलावा कोई जारा नहीं होये ला, एह हवा साफ करन्तों वी ना कर सकदेगी, ते नौबत ए आ सकदी है कि बंदायना दे तरले करे, पाईसाधिया पुल्लां वक्षो, सानू खेमा करू, अग्गों किसे वी तरां तोनू परेशान नहीं क साड़े अखे ते हुन पुरोसाई ना करन्तों, वेखोए ता हुन निरूल, इना दानशमंद रुखांदी मर्जी ते निर्बर करेगा, के सानू माफ करन्ते रौन चाओंदे, वी नहीं कि नहीं, फिर बिर्खांदे बारे इतिहास वीचे गल, दर्ज हो जाएगी कि पहला ताई चुक पीरिया कर दे सन, परिक्किमी सदी वेच मनुख दे कई दहाक्यां दे गैर जम्यवार विहार ने रुखांदी मजबूर कर देता, मैं सूसताई हो रे, कि अजे वी मौका साम लेया जाए, ताके हालात अपने हत्तों ते वसों बार जानी न, आउ सारे रालके ग ती, रुखांदे मैं रहां अंग संग, बैके इनादी संगनी चामी, बन जान्दा अर्शी रंग टंग, तामी भावर परंबीर कौर दी पुस्तक्त रंगली वाटते तुर्द्यांदा, अगला लेख है, नमे वरे दा काद नमा वरा जदोंवी भुए दस्तक देननों हुंदे, ता वन सुवने तरीक्याना लेदा स्वागत करंदी त्यारियां बारे पड़ं सुनननों मिल जान्दे, ते लंग चुक्के साल दा कई पक्खांतों लेखा जोखा करंदा जिकरवी, आम वर्तार, पर पता नी क्यों, अ अपना मानेस मौके नल सबंदत जये ऐसा सांतों विर्वाई रेया, ते हर वार नमा साल चुक्च पीते बगैर किसे उचेच देया हाजर हुंदा, होर ता होर अपने चार दहाके पुराणी सेहली चिकीनों, कदे नमे साले शुब इच्छावा किसे रूप वेच भी नहीं इस साले में ख्याल आया कि आखर कुछ ता हुंदाई होएगा, नमे वरे दी मुदली पर बात वेच, जिड़ा इन्नी वरम जोशी नल कई सरगर्मियां दे मनसू बेव लिखे जान देने, सोच्या शायद मैनू अपनी सम्वेदन शक्ती नू तिखा करके मनू पामा दे सुई, सावी, सुवेर नू सब तो पहला, वेडे विच दानी रूटी, खानाया, चिड़ियां, तो ते बुलबला, मैना, मुट्या, पूरियां, चिड़ियां, कुगियां ते कामा आद नू नमी सालदी मुबारक देती। इना मुलुखां दे तौर प्रीके साड़ी समझतो बारी ने, खर में चैनते शांती दे मुल्तोता या जान जापते ने, एक मैना बुल्दी, ते सारे अने सिर्व लाके सैंती पर गिपाई। तुसी का रही हो? मैं तो अड़े को लौन दी सोच रही से। मैनू ता चा चड़ियां। बिल्कुल कारां जी आजाओ, सगों रालके नमे बरे दी चाप इन दें। पंच साथ मिंट बाद एची की आगे, उधी हाथवेची के लिफाफा ते नाल मेरा कार सी आख दी, एक इसुजी एसुआर। साड़ा ता मना विचलियां शुब छामा नाली सो नूं गुजारा होई जान दै। अजयी कम अप्पंक दे कीते ही नहीं, उने ही दाकिया देखे गया सी एकाड। मैं सोचया कि मैंवी सेली नूं नमे साल दियां मुबार्कां काड रही दे दियां इसुआर। लोकी ता पतनी की की करी जान दे ने नवे बरे नूं खुशाम दी दा खनली। मैं थोड़ा चक देयां जयां दस्यां। नमा साल ता कदों दा पुराणा हो चुकें किन्ने कंटे हो गया यह दी वर्तों हुन देयां। यह ता रात नूं बारां बज़े देयां एक पल चु पुराणा हो जान दे कि अपाँ जान दें हैं। कि नमा इस्वेट कुछ हुन्दा ही नहीं, केवल इक इकाई बदल जान दें। उन्च जे यसी सचमच वाता वरंदे शुब चिंतक का आता पता हैं। जे हर कोई काड पे जनते आ जाएं तक कि इन्ने रूख कटे जान दें। विचार था तो अनुपता हैं के मेरे भी आ नहीं ने, पर चिकी दे प्रतिकरम ने मेरा सारा उत्षा मठा कार देता। यह में देखा देखी वेचा पानू अपने ठीक विचार बदलन दी लोडनें। नवेकला था हर दिन तेथो ताके हर पल हुन्दा है। इस नवें पानू माननले यसी एक वरानी उडेकना हुन्दा। मैनू ता खबरे एक देन वेची किन्नी वार सज्जरे पन्दाय सास हो जान्दा। जिदेली में अन्ताँ दी शुकर गुजार हुन्दिया। चिकी हमेशा दी तरह अपने पाप पूरन वेचार मेरे नल सांजे करी जारी सी। फिरी कदाम होदी नजर नाल्ली आंदेले फाफिती पहीता पोचली। तो अडे सामनी बनदेकार च अजवी उस मजदूर ओ मजदूर औरत आई होई है न। हैगी है उत्ती मैं वेखी है कुच्छेर कल्ला। चलो एक मिंट जाकी आईए उसको। आक्के चिकी उठकुलोती। बार गय तो औरत अपनी दास बारा साल दी ती कुसम नाल रोडी तोड़न विचरू जी सी। सानू वेख्यो वद खोश होई। उना मामाती यानू नमे साल दी कुई जानकारी ही नहीं सी। चिकी ने उधी बेटी नू बिस्किट दे पैक्तां वडाले फाफा दे देता। कुसम ता फुली ना समाई। चिकी वल वेख्यों ने जिमें अपनी मुस्क्राहट नालता नवाद कीता। जद उसी वापसकारा के बेटियां तमें आख्यां, लोका ने नमे साल दे नमे संकल्प करंदी भी रवायत बनाई हुई है। चिकी रहोब हसी, चंगेरे बननदे संकल्प में हर रोजी मौक्के मुताबक कर दी रन्दी है। चोगिर्दे नुभी बेतर बनों लेगे। कुछ त्रक्की भी हम लिया इस्तरा, वरना जिन्दगी ता केडी रफ्तार ते पजी जान दिये। इक-एक पल वड मुल्लै, अजाई ता किसे हाल गुवायाई नी जा सकना। देन महीने ते साल आत्तांकेवल समेदी प्ताय मायशता एक जरियाई ने, चिकीनियाव पुरोकत टिपनिया सुनके, मेरे विचार मुड पहले वडे तिकाने आगे। अगला लेख है, साड़ी पच्छान, साड़ी मात पाशा। पाशा दा मुड किमें बज्या होएगा, इब बहुत रौचक पर जिग्यासा प्यादा करन वळा सुवाल। बंदेदी बोली, इत्थी मजूद हर जीवान अलोईनी वक किमें होवी। हो सकद है, साड़ी किसे पूर्वज नूँ ख्याल आया होवे, के पिन पिन अवाजां दे अलग लग अर्थ निर्दारत कर देते जान। ता जो एक दूसरे नूँ गल समझान चे सौफ गई। ते बस एक वेर मुड बजण दी ही ता लोड हुन दी है। फेर इक गती जी बन जान दी है, ते अग्गे तों, अग्गे निरंतर तरकी हुन दी रन दी है। जो रोक्यां भी नी रुकती, हुन ता पाशा विक्सत हुन दी हुन दी कित्थे पौँच गई है। इदा कोई आंती नहीं। जेडी बोल्ली जा पाशा बंदा अपणी मांथू सिख दय, हुधे कार्च बोल्ली जान दी है, जिन्नुँओ बिनां किसी उचेच दे बोलन समझन लाग जान दय, मां बोल्ली यक्मों दीले। कोई वी व्यक्ति अपनी माम बोल्ली विच्छी सोच दैं, उदे ख्याले से विच उडार्यां मार देले, ते दे जरिये ही उदी संसार नल सांज पेंदीले। एक बच्चा मुड्डवेच पामे बोलनी सक्दा हुंदा, पर जदों तक चार मीने दा हुंदा हैं, उगल करन वाले दे होठां दी फेल जुल, ते वक्खो वक्रियां वाजां तो ना दे अर्थां दा अंदाजा लगोना सेख लंदा। बंदे दे जीवन्च पाशा दे शुरुवात बड़ी साधे दे सरल लफजा जिना दे अर्थ बच्चा समझ दायनाल हुंदीले। पर होड़ी होड़ी बच्चा नमी ते सोखे अक्खर अपणे माप्यां तो तेजी नल सेख दा जांदा। खोजाएवी सिद कर चुकियां हनके एक बच्चा जनम तो पेल नहीं अपणे माँ दी पाशा शैलीनू समझन लगज़े। जिनने अखर बच्चा बोल सकदा हुंदा उस्तो किते वदनू समझन दियो काबलियत रखता। उदी बोली दा मुर्ड ता इस तरहां बज़दा है के जेड़ी लफज बच्चे नू अखे प्रतीत हुंदे नहीं। तो उना दा कुछ हिस्सा कटके जा तबदील करके उनू सौखा बना लगदा। जिमें असी बच्चे नू मुर्गी वखोनेयां तो आक दै मौमौ। जैसी गुलाब बोल देयां तो बच्चा बोल दै गाब। इसे तरह जैसी नू दस्तियां पापा यूनिवर्स्टी गए तो अग्गों बोल दै पापा यून्ची गई। एकु साल दी उमर तक बच्चा बहुत सोनी तरह अंगाल बात करने ही सिख जाना है व्याकर्ण पक्खों भी काफी हद तक द्रुस्त कई वेड़ता बंदा हरान रहे जंद है कि आखर बच्चा कितों भी सिखलाई लाई बेना इस तरह बोलना सिख कि में गया इक चम्तकार जयाई वापर्या परतेत होंगा इस सब कुछ दापावे ही है कि बच्चा अपनी माम बोली नुँआप मोहरी सहज रूप्च बगैर किसे विशेश मेनत तते उचेच दे ग्रैन कर लंगा असी पंजाबियां ने इसे जरीए कुदर्ती तोरते अपनी माख्यों में ठी मात पाशा पंजाबी हासल की दिया उन्हें माम बोली ओ पाशा हुंदी है जिदी मौजूदगी वेच कोई व्यक्ते इंज मैसूस करदा जिमें अपनी मादी गोच चे बैठा होए एन सुरख्यत अजाद सब के समदिया मुसीता चिनतावा ते अडिक्यां तो महफूज जे बंदे ने बोलना होए तावी उसनों अपने पावल व्यक्त करण वेच कोई दिक्कत वेश नहीं आओदी वो बे रोक टुक्वें लफजां दी कमी मैसूस कीते विना बोलदा रह सकता है उदे ख्याल भी मादपाशा दे जामे विच खुल के उडारियां मार देला जे कोई लिखारी है ते पावे उँ होर की नियां बोलियां जो महार होए जो स्कोन सौक ते खेडा उनु मादपाशा च लिखके मैसूस हुन्द है वो होर किसे पाशा च प्रापत नहीं होसत करा बे शुमार जेंगयां दारना मिल जांदियां हन जिते किसे लिखक ने होर पाशामांदा तजर्बा हुन दे विवी अपनी मामबुली नाल अपनत मैसूस कर दियां इसे विच लिखन्नों तरजी दित्ती पड़नावी सदा मामबुली विच्ची सब्तों सुखाडा मन्या जांदा क्योंके इस नाल मुड़ों ही वाक्वियद जो बनी हुन दिया कोई उप्रा पन मैसूस नहीं हुन दा साड़े देश दी सिख्या परनाली तिन पाशाई फार्मुला वी इसे तत्ध देदार्ते बनाया गिया ताके पड़ाई दा मुड मामबुली तों ही बन्ने आ जावे इस जीवन वीच विचरदयां कई मौक्य जेए आजान देनी जदों किसी व्यक्ति नू कोई गाल किसी होर पाशाच दस्ये जान करकी समझ नी पहरी हुन दी फिर उही गाल जदों उननू दी मामबुली तों स्पष्ट कीती जान दी है तोंनू चाटी समझ आ जान दी है दसन दे बावजूद कोई नुपताव द्यार्थियांदी पकडच नहीं आर्या हुंदा। अजय विच एक सूजवान ते तजर्बेकार द्यापको ही गाल पाड़े आनो ना दे मातपाशाच समझा देंदा। इस तरा नाल की तीगे व्याक्यानो उसारी उमर नहीं कुल दे। कदे किसे पराई तरती थी विचरदे इंसाननू उदी माम बुल्ली बोलन वला बंदा चानक मिलपवे ता जापदा जिने। अपने वतन तो आई हवा दे बुल्ले दी छो प्रापत होगी होई। असल चे मिल्मी अपनी कारफेरा पौन वा वर्गाय सास दे जांदिये। नले तजर्बा उस बंदे दा अपनी मात्पो मी ते अपनी कारबारली प्यादा होयो दुरेवे नू कुझ हद तक कट करंच सहाई होंगा। उन जाम लोका नाल रापता कायन करना होवे तावी मात्पाशाव ही मददगार से दुल दिया। मात्पाशा दी महत्ता इस हद तक है के जे किसेनू सजा देनी होवे तव दी मात्पाशा बोलनते रोक लाले। कोई वी बेहद दब्या कुटेया मैसूस करेगा इस हालत विच। उन्हों जापेगा जिमें उदे खुल के विच्रन ते थो तके साल एंड ते वी किसेने पबंदी लगा दिकती होगे। ये थे मैनू अपनी बेटी नल सबंदतीक गाल चेते आ गई हैं जो मैं आप दे नल सांजी करना चाहांगी। एक उट्टाई कु दहाके पहलां दी गाला जदो उसी अपनी तीनू एक नर्सरी स्कून चे दाखल करवाया। कुझी दिना बाद जदो मैं तीनू स्कूलों लैन गई ता उस स्कून दे प्रिंसिपल मैडम मिल पैई। ते आख दे तो अडिबेटी नल चेड़ी मरजी पाशाच गाल करिये। ये पंजाबी वेची उत्तर देन दिये। कि तुसी का अर्चे दे नल केवल पंजाबी बोल दे। मानी मानच मैं उपरोकत टिपनी सोन के मान मैसूस किते बिनाना रह से। हां जी असी आपस वेचवी पंजाबी बोल दें। ते स्ते नाल वी मेरा ज्वाब सी। ये ठीक नहीं। पेरे हिंदी ते अंग्डेजी के में सिखेगी। तुसी इस ते नाल का अर्चे हिंदी बोलने शुड़ो करो। प्रिंसिपल साह बाने सला देती। हिंदी तांजी मैंनुवी बहुत चंगी तरां होंदी है ते एवी जरूर सिखेगे। पर जे बहुत छोटी। एस वेचारी नूँ पहला अपनी माम बोली सेखलाण दे। एदी कल्पनानू खांब लागलाण दे। ए मात पाशा विट ता जड़ां पक्कियां करलाई। ए आने आने करना, असी अपनी निकेजी बच्ची ना। मेरे उत्तर बारे उननाने खबरे के में मैं सूस केता परिस्तों पेचो उननाने कदेती ही ते सिर्फ पंजाबी बोलन दी शकायत नहीं केती। ता एकुद हाक्या मगरोईस कटनानू चे तार ना जुई मेरे लेक नव विकली तसली दा सबाब बन्दा। एक मनों विज्ञानक सचाई है के जड़े बच्चे पहला अपनी मां बोली च परपक होंदे नहीं। वो अपने दूजे साथियां चिनानू मुड़तों ही मां बोली तो छुट होर पाशामावी बल तोर दिता जान्दा है। नालू होर बोलियां चिछेती ते वधियां के समदी मुहारत हासल कर लंदेले। जे कोई बो मंजली इमारत उसारनी हुए ता नीनू पकेरे करंदे कई उचेच कीते जान्देले। किसे रुख दियां जड़ां कटियां होंदे फेरपा में उनू किनियां खादां दे पाणी आद पाशा दी ही हंदे हैं पिच्छों बच्च घंदी में अंग्रेजी जयक किसी खेतर अंतर राश्ट्री किसे वी मन्न्ण योग होएगा कि जड़ों सी खूर दे जिक्छर कर देंयां तासी अपनी माम बोलीनू हर्गी स्चुट्यां नहीं रही हुए असल चुमा मोली तो इलावा होरवी पाशा माम दी जानकारी होना मांडी गले अपनी समरतादी हाधताख अपने ग्यान चुवदा करांदी कोशिश करनी बनदी ही और अपनी मात पाशा पंजाबीदीया सेफताँ ब्यान करनीयां कोई सौखियां नूए इस कोड विशाल शबत पंडार मजूद हुन्दे हुई वी इदा अपना वर्नन करन समय लफजादी काठ में सूसोन लगतें दियो ये अपनी वर्न माला दियां तुनियां करके वी का मीर पाशा इस विच सोच्स लिके दे नाला सीम सम्रथा ते संबाव नामा उपस्ते थन जेसी सरब सांजी वालता दे उक देश नाल होर उच्ची सुची जीवन जाच दे अनकिन ते लाही सुनेयां नाल लब्रेज सिरी गुरु रन साब जी दी बाणी तो लाग उठाउन दी तमन्ना रख देयां ता अपनी मात पाशा पंजाबी ज मुहारत होनी लाजमीर फिर गुरु बाणी तो जीवन दे म्यार नों उच्चा चुखन ते रहा नों रुष्णावन दे लाई सेज्जे इसेद लाई जासके लिए साचता है ही है के साधी मात पाशा की सेदी मुथाज नों सगों असी एक काम्याब जीवन ली इस दे निर्बर कर देयां इस नेत आपणियां नेक खुबियां सदका सदा प्रफुल्लत ही हुण है जे कोई इस तो बेमुख होके एदे महत्तवनू अंडिठियां कर दाया तो समझो के अपनी पचान गवा के अपनियां ही जड़ां काट रहा फिर अपने आपनू बेकार करके बिगानियां थामा ते टोई लबदे फिरन ते आउन वालियां पेडियां ले कंडे भी जन दे तोल है इस करके फोरण सुच्चेत होके निश्चा करिये मां बोली पंजाबी देने तेरां ही उपकार आउ करिये असी इस्ता खूब मान सतिकार अन गोलियां इनू करंदी करिये ना कदे पुल पानी सकदे इस्तासी किसे हाल वी मुल तन्वाद अगला लेक है विदाई की पार्टी सेवा मुक्ती लफ़ज दे वखो वखरी लोकां ली पिन पिन अर्थ हो सकती हैं ते उना सारियां दी मनों बिर्ती दे निर्बर करदा ए मायने विरोधा पासी वी हुंदेने अजे आमी लोकां ली गालबातो सपष्ट हो जान्द किसे देली नुक्री तो सेवा नुविर्ती दा मौकाउ दासी परेयां बुड़े पेते जीवन संद्यादी आमद देया सास जया सिद हुंद अजे इंसाननों परतीत हुंदा जम्योंदे जीवन दा बेहत्रीन पागता बसोन कदे ना मुड़के आउन वड़े अतीत विच समागया हुए ए लोक जीवन दे इस पड़ाती आके अपने आपने आपनों बड़ा वंचित जया मैसूस करन लागतें देगां पर नाली एवी मन्नन योग होएगा के स्तरांदी सोच बंदेनों सरीर ते मानसिक पखों बोध तालांदी है बंदा निराशादी को मनके रीचेंज फस्तायक्यों स्विचो बार निकल सकना कदे तां बस एक सुपना बणके इराजांदा ते अपने द्वालय जय हालात्तांदी उसारी कार लेणां तां एस दुर्लाब तेवड मुल्ले जीवन्द असल मनोरत हैवी ने उप्रोकत नजरिये दियान वे प्रेत सोच बढ़े लोकांदी वी कमी ने उना दिले अपनी नोकरी तो सिवान विर्ती दा पाभ हंदै इक नमे जीवन दी शुरुआत इक बज्जे नेम तो चुटकारा ते पूरन अज़ादी जड़ी पहलां कदे नी माने हर बंदे दे कोई न कोई शौकती रुचियां जरूर हंदे ने जदो बंदा नोकरी चुंदे ता जाहिर है कि उसनाल सबंदत फर्जांब यदाईगी आद करके इस दोरान अपनिया रुचियां नो पर फुलत करन्दा मौका ना दी बराबरी मिल्दा सेवा नविर्ती तो पिछो ताजे कमाले समाई समा हुंदे साड़े सामने बेश उमार एसियां दारना मजूद हान जदो किसे ने नोकरी तो सेवा मुक्त होन पिछों किन्ने रच नात्मक खेत्रा मेच विलक्षन प्राप्तियां कीतियां होर ना दी प्रेर्णा लैंड यो कई नमे पूर ने पाई बढ़ेयां दी लहीता जिल्दगी दाई दोर पहला नलोब देरे संतुष्टी दे खेडा परदान करन्दा सबाब बनदा भी वेख लही दा बंदे में जोत जर्बेदी पूंजी जीवन देस पड़ाती पुजन तक इकत्तर कीती हुंदी है उसनू वर्तूंच लिया के नमे अर्थ देन दा वेळावी यही हुंदा इस मनोबिर्ती वालियां ले समझोरू जेमियां दे इक बिल्कुल नमे अध्याय दा मुद बज़ दे जिस सदका आए दिन उनानू खुश करन वालियां कन सुवावू ए दस्तक दिन दिया रहन दियाने हर नमी सुवेर अपनी बुकल वेचिक नमी चाती उमेदी किर्न लेके हाजर हुंदी है अके में निराशा ते उदासियां दिया उपगत करन ले इना लोकां कोड कोई वेल नहीं हुंदी एस सारे जय इंसानां दियांगन विचों खाली हाथ दे मायूस मुड़देवे के जासती दे विचे जे मेरे जीवन साथी उनिवस्ट्री दे परफेसर वजों तकरीबन साटे तिन दहाके कारजशील रेन मगरों सेवा मुक्त होए मैं इस मौके दी साच मुझ बाथ शिद्धत नालोडी करदी दी सा इसले जदोए सबाब बणेयां तमानुबण चंगा-चंगाय सा सोना सुबावक्सी जा पेजी में जिंदगीक नमे नकूर खुश गवार मोडते आवी होए पर जेडे वाकफ हुन्देने उनादे प्रतिकरमता पांध पांधे बहुत यांदे लेए एक सदारन जानकारी है कि हुन प्राजी रिटायर हो गए हाँ पर कईयांदे इस खबर नू सुनके प्रतिकरिया उपरीते विचित्तर जी पास दी हो गई है बंदापा में वर्यांदे पाज दोड़ दे नेंतु छोट के रहत मैसूस करदा होई किन्नी संतोष्ट तेरुजे में पर पूर्जिंदगी बसर कर रहा होई पर लोकांदा आये सुवाल होर फिर के में लंगरे ये आजकल जरूर अकाच छड़दा अन्गें तुवार्ता मैंनू विस प्रशंदा सामना करना प्याच चुकता है किवे समाबताओं देने प्राजी हूँ इक वार मैंनू पताविने लग्याते में अपने आपनू इदे उप्तरविट सैज सुबाई ए पुछदियां सुणया कि मेरे पती नौकरी तो सेवा मुक्त होन वाले इस जहान चोहन तक दे पहले व्यक्ति ले इस तो प्रशन खुछण वाला हक्का बक्काजे रह गया उन्ज पिछो इस गलते हसे भी बहुत मेरे पती देवे पागवाले ने इनानू विदाईगी पाटी देंदी योजना बनाई उनाने परवार सुमेत आणदा सद्धा देता दुपैर दे खाणिदा प्रोग्राम सी जदोसी मोक्य वली थां ते पुझे ता सारियां दे पुर खलोस दे बेहत्स लीके वड़े विहार ने मेनू बहुत परबावत कीता काफी गल्लां बातां हुन दिया रहा महाल बहुत अपनात परयाते स्टून देन वड़ा सी आयोज का वलों प्रोफेसर साब नी उनिवस्टी च बताई वरियां बारे अपने तजर्बे दसन ते विचार परगड करन ली आख्या गया उना ने कुझ मिंटा वेचो संस्था नल रहे लम्मे सबंद बारे कई आदा मुर्चितार के सबना नल सांजियां कीती है आम गल्ला बातां तो बाद वारी सी खाणा खांगी मेज बानानी सब तो पहला सानू खाणा लेंड ले आख्या इस तो पिच्छो ना सार्या ने आप लिया ते फिरे कठियां बैके सबनानी स्वादले पो जंदा नांद माहिया खाणे नू लज्जीज बणाउन वे चो थोंदा हर्यावल ते वन सुवन्ने फुला नल सर्शाद चोगिर्दावी एम पो मेका निबारे आसे बाहर रुखां ते बैठे प्रिंद्यां दी चैचाहार ने मधुर संगीत परदान करके महौल नू अर्शी रंगत दे चल्दी अजे जमें साड़ा मान करन वेच कोई कसर बाकी रह गई सी मेरे पती दे सहयोगिया ने सानू तो फिवी दे हुँज दो सारे समागम नू बरखास्त करन नू खोए ते करा नू जान दा विला सी ता एकदा मेरे मान ची ख्याल आया कि मैंनू भी सार्यां दा रस्मी तौरते ता अन्वाद कीते बिना नहीं जाना चाहिदा मैं सबनानू मुखातिब होके आख्या मैं अपने इना दे नाल गुजारे साडे तिन दा हाक्यां दे दा आर्ति कैसक दियां के मेरे पती नू अपने विशे दा बाहुबी पता से एक लगन वाले अध्यापक रहीं के अपने पेशे नालसबंदत जिम्मेवारियानू बहुत मेनत नालने बाहुदे रहीं परे मैं नू आज पता लगिया है कि डॉक्टर साहब इस सारा कुछ तो अडे सारे वलों दिती गई शानदार विदाईगी पार्टी लेहन लेग कर दे रहें अगला लेख है समा है दुरलब वस्त इस जिल्दिगी वी किन्नी अजीबो गरीब शेय है न सदा हैरान कर दी एक गुंजलदार बुजारत जी समझो हर समे कोई न कोई अन सुल्जे स्वाल लेके उनादी हल्त लाशन चुव्यस्त ते इक बंदे विचारेदी की ओ कात के ओ इस दे मेच दा बणंदी कल्पनावी कर सके उदे हाथवस्त बस निरंतरे दे कदम नल कदम मे लाके तुरंदी कोशिश विच रुजे रहना ही है पर इस जीवन पंद ते तुरे जान्दियां सानु इसे वाट दे होर पंदियां द्वारा पुच्छे जान्दे स्वालां दे वी रू बरू आम ही होना पैजान्द तेना प्रशना विच्छों जिसनाल मेरा सब्तों वद्वापिय है ओ है की करदे हुन्ने हों समागे में बतांदे हो निश्चे ये प्रशनाम तौरते होर ना नुवी केरा पौंदा हुएगा उप प्रोकत प्रशन दे उत्तर विच्छ से जी फौरी प्रतिकरमताई हुन्द है जी अजे तक ताई नौबत नहीं आई के समाँ बताणा पवेत सो वो सच्चा ये है के कमब दे रेने ते समाँ बेहाद काट उन तजर्बे ने दसिया के उत्तर कई होर स्वाल खड़े करन दा महार है जुए क्यों इन्ने केडे रिजे में हुन्दे ने जेडे वेली नी हुन्दी जां मैं मानने नी सकदी के हुन भी तो अनू इन्ने कम हुन्दे ने के फुर्सत नहीं उन्ता बच्चे भी बड़े न कदे टीवी जां बजार जाके खरीदो फ्रोखत दा सहारा लेना पै जांदा ते कदे केवल सौन्दू ही समालंगा उन्दे साधन वजों वर्त लेया जांदा काश कोई जया तरीका वी जाध होया हुन्दा जिस जरिये मैं इना सार यांतो ओ वद्धू समा जेड़ायना दे ने परेचाण के मैंनू शायद होडा एसास नसीब हो जांदा ओर ता होर पिछले किन्ने अर्से तो मानते हावी होए ते अंदर हलचल मचाई बैठे विशे समय बारे लिखन लई ही समा नहीं सी मिल रहे है पाथारों गल जो असी सोच देया उसे तरह होता नहीं जांदी न उन्जे समा अजिया विशा है जिस बारे बंदा जिन्ना चिंतन करे उन्ना इव देरे उल्जिता जांदा तेस बारे वन सुवने सुवाल मन चूट खड़े हों देने तेना शंक्या विच्छों कोई उत्तरता आजे मिले भी नहीं हों दे कुछ होर दूरियां प्राप्तिय पास दे हुं देने पर इस समा इता कुछो ना केडी रफ्तार ते बे रोक पजया जांदा चुक चपीतियां कि नई लंग जांदा समेदी खासियती है के नूं किसे दी कोई परवा ने किसे दी खुशी जा नराजगी इदेले कोई आहमियत ने राख दे असल चु समा निर अर्थक गलांत उपरले मंडल्च विच रंदा दीव देरे परतीत हुंदा अपनी होंद दी महत्तानू सै मान्या वेच जो समझेया होया है इने समा हुंदा तो ही है पर किसे देले ये पजया जान्दा जानू खांबला के उड़दा किसे होर देली जेमें अहिल खड़ा लंगन चुनी आउंदा वैसे बंदेनू सुखावा मैसूस तदे हुंदा जे समा अपनी चाले तुर्दा जाप्ति इना प्रस्पर विरोधी एसा सबा बसल चे सुबंदत व्यक्ती दी उस वेले दी मनोंदशा उदे निजीत जर्बे पिछोकड निजरिया ती आम हाला थुल्दे हैं समाता समझो एक निर्मल जाल्दे निरंतर वगदे द्रियावांगा रुकन ते उडीकन जे यां परिक्रियावां तो बिल्कुल बेख पर इविचारा तां जी होजे खेत्रा हालातां ते युगां चो लंगदा हैं उगोजे रंगत तक त्यार करदा जांदा हैं समेनू जड़े पत्थर युग कांसी योग ते लुगा युग वर्गे ना प्रापत होय निए वोवी तैनां ती इना ही कार्णा सद्का होया पर पता नहीं क्यों आमी ये विचारा वी परतीत हों लगतांदा मनुखा हत्तों इनू दुर्दश अकरवानिया आमी वेख लेगता इस ग्रहती विचरते सब तो उत्तम जी मनुखनों चाड़के बाकी सारे इतो ताके बनस्पती वी समय अनुसार इस समय दे नाल चलन अजिया इना सबना दी रेणी बेणी तो स्पष्ठ होंदा है पर मनुखनों शायद समय दे उल्ट चलन चिद ज्यादा मान परतिष्ठा परतिष्ठा हासल हुंदी जाप दी है इसे करके जिया आम वापर्दा विखाई देंदा है समय दी लोड नुँ मुख रखे ओदे अनुसार अपनी जीवन शेली नुँ टालना बंदे दी सुबादा हिसा नहीं बढ़ सक्या मौजूदा समय वेच किननी पकदे मसले ने जो फौरी त्यांते अमलांदी मांग कर देने परोणा नुँ नजर अंदाज कीता जारे है इत्तो ताकि बंदा था देननु रात ते रात दे समय नु देन्च बदलन तो वी गुरेज नहीं कर दा समासार्याना लिकोजय वर्ताओ कर दा बगार किसे वित्करे दे समतावादी सोचदा मालक जो है हर एक देली बराबर सिवावाँ पेश कर दा पर इंसाना हत्तों जो बावेदी बढ़ाई जान दी है इने कदे सुपने विच्वी नी सोची हुने पावे पिच्छों सचाई यही समने आउंदी है कि जेडे समय नू विचारा बढ़ा आउंदी कोशिश कर दे नहीं आकर नमोशी आपोना नू इंचलनी पन दी है कैसक दियांकि सानु जुरूर समय दे प्रती अपना रवया बदलन दी लोड है सब कुछ समझ दे ते वेख दे होन दे बाव जोज समा आम तौरते एक मूख दर्शक वजोई विचरंदा दी है अपने आमियत हर समया में जताई जाना एदा आम विहाद एदे आम विहाद चे शामल नहीं अपने कोल हर पीडी दियां खामियां खूबियां दर्श कर दे रहना एदा सुबा है पर फिर लोड पहमते कदे समा अपने नवे कलेटा अंगनाल बड़ा कुछ बोल दाते दसलावी है कदे बंदा किसे गल बारे अजे असपश्टी हुंद है समा कई वन सवन्य इशार्यां रही समझाओं दी कोशिश कर दे कोई इसते लिखी अबारत समझ के लाहा लेलंद है ते कोई अजया करन तो कई खुझे रंदे नहीं समय विच किसे बिलकुल अन्जान व्यक्तिनू सूजवान ते किसे खेतर दा महर बणाओं दी समरथा वी है जया कुझ किसे दियां क्यास अरायां तो वी परंदी गल हुंदी है कई वेता बंदा आप भी दंग रह जान दाया अपने आप चाहियां तब देलियां वी खे समाई कद्यापक भी है कोई आवे किमेदा ने बलके बड़ा उच पाएदा ओखे तो ओखे पाठ समा से जेई पड़ा लंदाया तोक में मौकियां ते इमत्यान भी लंदाया पर्खणा जो हुंदाया ने के किन्ना को सिख सक्या हर कोई यदे पड़ाए होई पाठ किन्ने को चेते रखे ने जिड़े चंगे अंकजा कोई विशेश स्थान हासल करदे ने समानानों इनाम दे हाकतार समझ के उना दे मानवेच वद्धा करदावी आमी वेख्या जांदर इतिहास गवाए जये लोकाली लंगी सूची है जिना कुल समे वलों दिखते गए सनमाना दे अंबार लग गए योई लोक हुन्दे ने जिना वलों वक्त दी रेतते पाईयां पैड़ां दूसरेयां देली राद सेरा बंचांदियां अक्सरी समा अपने बहुत सुहर्द बिर्ती दे मालखोंदा सबूत वी दिन्दा रंग है किसे दुखी मन किसे मुसीबत दे मारे व्यक्ती दे चेरेते समा मुस्कुराटा बिखेर के मुढ हसन के डंदा मौका जंदा असंभव जे जापदे हलात समा से जे खुश गवार बड़ा चड़दा किसे दियां पैडियां ते मा यूस करनवलियां यादानों अपनियां यंगिन पते आहेट दबाके जिन्दगी दियू बड़ खबड होई वाटनों मुर्तों सामा सब पद्रा करन दी तौफीक भी है समें को समझो के उजाड बियाबान पैतां दे आजसा उमीद्दां दे फुल खेडा के बहारां लैया ओन दे समरत है ये समा जेडियां गल्ना एक इंसान दे वसों बार पास दियां हुलियां ने समें दे लेई उनानों कबू करना एक खेड जया हुँँग मनुखने अपने वलोंता जेवें समेंनु अपने देन करन लई सेकेंड मेंट कंटे देन में ही ने वरे तेस सदियां आद बनाये होंगे पर ये समा कोई कब्रू आणवला किसे दे? ये वंडियां तैवे मांदे परम्तो सिवाकुज ने, समा एक अमुक एक सार बगैर किसे पेनता दे निरंतर वगदा दर्यां। पच्तोना इस मान मते समय दे हिस्से आया ही नहीं। अजञ्या परकर्यावां केवल मनुक दी होने ही बन दियां। जे समय नूँ जिंदगी ही क्या लिया जाये तैई इस चुकोई अतकत्री नहीं पास दी। किसे मनुक दे कोल बस एक जीवन का लीता है उन्दै कुछ कर गु क्याब मौक का समझो एक चनाती कोई सकार आत्मते उसारू प्राप्तियां करंदे नहीं। ते जदो बंदे नूँ अगाउं पता होए कि उसकोल किसे वस्त दे एक सीमत मिकदार है ता जाहर है कि उन्वा जाइंग वाना ता पोगदा भी नहीं। असल विच जो कुछ भी कि सेने करना हुए बस एक वर्तमान ही हुंदा है बंदे दे हात्वास। पर इस चाई भी है कि पविख दे पूत काल दे नैन नक्ष निर्बर इस वर्तमान दी वर्तों ते ही कर दे हाँ। उन्जे समय दे पेस फोटां दा पता भी नहीं लगदा। बस आख दे फोर विच समय दी विवेक तूरन वर्तों ही कोई चंगे नतीजे सामने लिया सक दिया। जड़े समय दी अजय वर्तों करंदी आद्धी हो जांदे नें। सदा इस कोशिश वेच हुंदे नें कि कि में इस ग्रय ते मौजूदा समय वेच दरपेश मुश्कला दे समा धान कीते जां। कि में हालात बारे हालात सारे जीमाली वदेरे साजगार बनाई जां। समावी ओना दे बूहे कोई न कोई खोश गवार कंसुआ लेके हाजर हुंदाई रंदे। इकोर वी ख्याल मान चार्यां कि जे हर कोई केवल अजय ही पाप पूरन कमांच रुज्या रहे। जेडे सोन रंगी पा मार दे हूं तो मजूदा दोर सुनेरी युग वज्योंवी ता जानेयां जा सकता है ना। पता निये के में ए मन आप मोहारे गुणगुणान लगते हैं। समा है दुरलब वस्त अजाई गवाये ना। सांब सोच लए वर्त मुड़ पचता ही ना। अगला लेक है निम्बू दी अलबेली चाड़ी। अंग्रेजी दे परसिद कवी सैम्यूल टेलर कोल्रिज दी बहुत चर्चित कवितार। निम्बू दी चाड़ी बारे हैं जिस्विचोंने इस चाड़ी दी तुलना इक जेल नाल कीती है। अजिया कवी दी उस समें दी मानसिक वस्त अगर के होया। दरसल उस दिन कोल्रिज ने अपने परवारक मित्राओं विलियम वर्ड़्जवर्थ, उधी पतनी, उधी पैन, डोरती थे चार्लस लैंब आदनाल के ते को मन जाना सी। पर पैर दी अचानक साथ लगण कारण उस दिन जाना सक्या। इसली कोल्रिज अपन कविता दे होंदवे चौन दा सबब बन दे। उन पिछे जैस रचना दा मुर्चेता आगया ते कई दिने ख्यालां दे हावी रही। साडे कारदे पिछले वेडे चपामे थांता सीमत जैसी पर अपने शौक पिछे असी एक निम्बूदा बुटा लगा दे। चार कू साल पित्रोत ने होर सबना बिर्क भूटेयां दे नाल सा डियस निम्बूदी चाडी ते भी बहार ले आंदी। चिट्टे मूतियां वर्गे फुला ना लद्धिये चाडी आडे द्वाडे नू अर्शी नुहार परदान कर दिया। इसलिए फुला दी खुशबू कोडों लं वापरी। मैं कारे कली कमरेज बैठी एक वार पड़ंच मस्रूफ सी। पहला ता खिड़की रही इस निम्बूदी चाडी ने अपनी फुलांदी मैक मेरी वल पेज की मिरा त्याना कर्शित कीता। नाली मैनू इस सुते आयां बैठियां दो निकियां गौन वालियां सुन पर मैं चाट बार निकल के निम्बूदी चाडी कुल जाक लूती। उन्हें अपने सुबा मुताबक मेरे उत्ति अपने दू तिन मैक दे फुल सुट के अपना तदाय सास करवाया। उन जोदो मैं उस वल स्वालियां नजरानल वेख्या ता मेरे अचंबे दी हादना रही चाडी बोल पई अकवी। मैं तोड़े सार्यां लिया सीम खुशी दा सबाब रही है। तोड़े ले खुशबू परया चोगिर्दा सिर्जन दे नाल किन्ने वड मुले फालवी दे रही है। जिना दे गुणा दा कोई अंतने। मच्चर भी मेरे को लौन तो डर दे ले। नेम नाल हारोज स्वेर होन ते तोड़े प्यारां हेट मैक दे सजरे फुल्ल पतियां विचाके खीवी हो जान दिया। खेडा वंड के आपनू खुशी जो बहुत मिल दिये। अजेया ता तुसी भी मैसूस कर दे होगे। चाडी ने थोड़ा अटक के फेर मेरे वलवेख जो कुझवियोंने होनता काख्या सी बिल्कुल साच होन करके मैं ता मननाई सी पर ये टिपणी मेरे लिए अजेवी एक गुंजल दा रूपतारी खड़ी सी। मैं समझी नेम कोज्य। मेरे इनना क्यान दी देर सी के चाडी मुर्ग जोश नाल बोलन लागते। क्यान लगी देखो तो अड़े अगले वेडे वेच मेरे तो पहला दी एक हे बेसकस दी चाडी खलोती है। उस ते ता तुसी बड़ा मान कर दे। उस नाल प्यार जतां दे। मैं तो नू कई बेर सुने हैं। उधा जिकर तुसी अपनी एक तो वदरच नामांज कर चुके हो। होर ता खुशी दी गाले ना। मैं उनू समझाओं दी कोशिश कीती। खुशी ता बिना शक मैंनू भी है। पर नाली मैंनू ये शिक्वा भी है। जिमें तुसी उसकोड बै के रचनामां लिख देओ। उस नल समबाद रचाओं देओ। किसे महमान दे आयत ते उधी चर्चा कर देओ। मेरे कुल क्यों नी बेंदे। मेरी चांच कुरसी राखे। मेरे ती परोसा नी तौनू मैं भी तौनू हर फानाल चितर बनाओं दे वन सुवने सुजा दियांदी। मैं इनने जुगी हो गई है। मैं गौनल निम्बूरी चाड़ी गलतक्या। मैं उस नल इन बिन सैमत सा। बस फिर मैं एक कुरसी लियांदी। कागस दे कलम लेकियो थी बैण विच। चेर नी लाया। ते कोई नमी रचना सिर्जन देरा तुर्पन। कुछ समे बाद जदो मेरे पती का राये ता मैं उननू निम्बूरी चाड़ी नल हुई। फूरी वार्ताला आप बा अगला लेक है किते गयो वक्त ते ओ रेलगड़ी है। आमें जीवन ता आपी एक सफर है पर फेर वी इस सफर दे दोरान इस तरती ते विच्चर देयां जेड़ा रटा नसी पैदन बास चा रेलगड़ी आद रहीं कर देयां। उधी एक वक्री एहमियत हुन देयां। किसी ने ता इत्वों ता काक्तित हैं कि दुनिया की किताब है ते जिड़ी लोग सफर नहीं कर देओ इस किताब दा केवल एक को पर नहीं पढ़ देने। इदे नालिये वी एक सचाई है कि कोई लोग ता सफर करन ते इस कदर शुकीन हुन दे हैं कि उस अदा किसे न किसे यात्रा ते रहना पिसंद कर दे ते जिया करन दे बहाने तलाश दे रहने पर दुझे पासे ओ लोग भी हुन दे जड़े वस लग दे हैं कि ते भी जाननों पर लोड पहनते किसे यात्रा ते जानतों गुरेज नहीं कर दे उदों इस तजर्बे तो सिख भी लेंदे हैं ते जानांद भी मांग लेंदे फिर कोई अजेवी ता हुन देने जड़े एक को जगा बैठे भी सफर चून देने ते बगैर किसे गड़ी आच बैठेया पु सब कुछ दे बावजूत परिवारिक जरूरतां करके काट तो काट के ते बार मिकलन वड़े बंदे नुभी कदे कदाई सफर करना पैई जानते हैं जदो बेटी दा व्या होया ते उदूजे शेर चरैन लगते ही काफी वक्फे पिछों मुडतों रेल गडिया नाल वा वा यादान ताजा करवा देता हैं उदो मेरे पिताजी एक सरकारी हाइज स्कूल होना हर्याना मिच दे हैड़ मास्टर सांथ उना दी जथेवी बदली हुंदे सी परवार नाली जन्दस इसे बहाने सानू कई नमिया नमिया थावाँ वेक्रन द मॉपकावी मिलिया मेरे पिता पिताजी आपने किते नू सुमर्पित अंग्रेजी दे महारद आपक्सान, असूलां दे बहुत पक्के थे कि वधिया शक्सियत दे मालक्सान, इना सारे गुणा सदकाई उना नू उत्थों दे लोग का आंते विद्यार्थियां तो मान सदकार भी बहुत मिलदा भी किया, ए इस कसवेच साड़ी रहाई सी उत्थों आमी कर्यानें दा कि होर कार दा लुडीन दा समान लैंडी, सानू नेडे पैंदे शैर नार नौल एक निक्की गड़ी जीनू शटल आख्या जानदा सी राइन जाना पन्दा सी, मैनू भी इस तरह आमी अपनी पिताजी दे नाल जा जाइब का अर्च वेखियां, जानवलियां वस्ताचे ना नाल शुमार हो जुका है। अपने इस जीवन काल दोरान किन्यां आहरान करनें वालियां तब्दिलियां हुं धियां वेख लेगां है। जापन लगदा है जिवे अपनी आही वेखियां ती हंडाइआ बाता हुन परीकत हमाच शामल हो गिना हुए। उना दिनाची जदो किते जानले रेल्वे स्टेशन जाना था आमी किसे ना किसे गड़ी वेच इक बहुत उच्चे थे वड़े पाईप वेचो पाणी पर दवेक लई जासी। जदो रेल्वे स्टेशन पहुंच ना था उथे वेल जी पईउंदी सी। कोई दो-चार सुआरियां ही मसा नजर आया कर दिया सान। पीड़ पड़क के दा था नमो निशान तक नहीं सी हुंदा। जियों ही असी जाके उथे गड़ी दी डीक्च खड़े होना, एक रेल्वे करमचारी ने साध्यकोल आके मेरे पिताजीनों संबोतित होना। हैड़ मास्टर साब आपको स्टेशन मास्टर साब अंदर बुला रहे हैं। असी अंदर पहुंच देता होना ने सानोत थे मजूद कुर्सियां ते बैन ली आखना। मैं कुछ चे जख मैसूस कर देयां कुर्सी ते बैठन दी बजाए अपने पिताजी दी कुर्सी दे पिछे इकड़े रैनों तरजी देंदी सी। स्टेशन मास्टर अंकल ने मेरा नाम पुच्चना कौनसी जमात में पढ़ती होतिक कोई कविता सुना वाद वर्गे स्वाल पुच्चना। उत मेरे पिताजी दे सतकार वज्जोनानू अंदर आके बैन ली आख दे सान पर मैंनूं। उमर छोटी होन करके उना दे इना प्रश्णा सतका रेल्वे स्टेशन जान तो वीद अंदरों अंदरी थोड़ी कबराट दे संकोच या मैसूस हो जान दा सी। समय दे बहुत पबंध होन करके पिताजी सदा गड़ी दे आउन तो पहलना ही रेल्वे स्टेशन पहुंच दे सान। असल चार कामनू समय अंसार ने प्रेचाड़न लीवे आउन तो बंदी करना ओना दे सुबादा अ टुठ हिस्सा सी। पर एक दिन वो कल लई जा रहे सम ते किसे कारण वस कुझ लेटू है। फिर इस्तरा होया कि जिमें पिताजी ने प्लेटफॉर्म ते कदम रख्या गड़ी चलते। उस समय एक डब्बे विच दो तिन लड़के जोके मेरे वीर जी दे नाल कॉलेच पड़दे सान ते पिताजी खोड़ों पड़े भी होय सान ने चाटी गड़ी ती जनजीर खेच देती ते गड़ी रूपे। जदो टीटी ने आके गड़ी नू रोकण दा कारण जानना चाया ते लड़के आने इशारे नल बार थोड़े तेज तुरके आ रहे मेरे पिताजी वह खा देती। एक अलवी चेते आँच वसी हुई है के हर रोज जदो स्कूल पड़न जाईदा सी तर स्थेच एक रेलवे फाटक होंदा सी। उन्हों बांध करन ते खोलन ती जिम्मेवारी को औरत निबाया करदी सी। पूरी फुर्ती ते तन देही नलोने इकाम करना। उन्हे उस समेधी हर्याना वेच पर्चलत औरतांदी पुष्वाक का गरी कमीज प्यान के उते वड़ी खुली ओर नी चुन्ने लेई हुंदी सी। सारी लोकी उस नल बहुत इज़त नल पेश होंदे सां। कोई कानून नहीं तोड़दा सी। उस ओरत नू अपना फर्जदा करन ची लोकां वलों किसे अडिक्के दा सामनावी नेसी करना पन्दा। उस फाटक दे नाल करके एक बहुत वड़ा खूब फैलिया होया लसूडे दा रुख होया करदा सी। स्कूल न चुट्टी वेले जदो बच्चे आने अत्वो लंगना तो आमी जदो लसूडे पक्के उन्दे सान। उनानू तोड़न ले उस रोखते चाड़ जान्दे सान। पक्के लसूडे खाननू सुआदवी बहुत होंदे सान। ते कच्चे लसूडे अनी गूंज नूँ बच्चे कापियां के ताबबा आजचिप कौन ले वर्त लेंदे सान। कई वेर जदों बच्चे बहुत शोर मचाऊंदे जान श्रार्तां गरंते उतराऊंदे ताब फाटक वळे अन्टी आद ले अभी गाड़ी आएगी और इंजन का ड्राइवर तुम सबको पकड कर ले जाएगा। उस समय उमरिय जैसी के बच्चियाने स्थम के नुसाच जान लेना ते सुनके के ते कज्यादा त्रा निकल जाना। उन्चे तार्यां उफाटक वळे अन्टी केसे नाइका नलो काटनी लागे। उनाई दिनाच कदे इंजवी वापरना के चुटी वेले जदों असी रेल्वे लाइन दे कोल पॉंचना तो अधरों लाइन दे उत्तों थेला लंगरे होना। इस सुत्ते रेल्वे अधिकारी PWI ने बैठे होना। असी बच्चेयाने मंतर मुग्द जये हो ठेले नू वेकन खड़े हो जाना। इस ठेले दे विचकार बढ़ी कुर्सी होते जडे PWI साइब बैठे होन दे सां। उनानू मेरी उत्तों दे हैड मास्टर साथ दी लड़की वज्जों पच्छान सी। उनाने दूरों ही वेक के उच्ची जी वास्च बचना। हड मास्टर साथ का क्या हाला गुड़ी ही। हो थे हर निक्की कुड़ी नू गुड़ी क्याके बुलाले आ जान्दा सी। ओधूं दे स्वच वातावर्न ते आले द्वड़ेची शांती ते चुपदा बोलबाला हुंगा सी। किसे दूसरे तक अपनी गलप उन्चालडी बे लोडा दहरा नैसी करना तन्दा। सब देवतीरे विच्चों शिष्टा चारते अदब दी मैक आप मुहारे हर पासे खिलर के आपसी मिलवर्तन ते पाई चारक सांज दियां तंदा पकियां पीडियां कर दी रहन्दी सी। अजये महालवेच किसे उचेच विखावेच अब नावटी पने दी ना था उन्दी सी ये नाई कोई लोड। उन इन्ने अर्षे बाद इनवीवी सदी दियां गल्लान। इक्किवी सदी ची याद करके इंज मैसूस हुन्दैं जिवें एक किसी होरी सब्यतानल सबंद रख अजोकियां गडियां तां बिजली नाल चलन लगते हैं परेदे बावजूद वाता वरनेक पर दूशन हदां बने टप चुक है। महान नगराविच जल्दी मैट्रो रेल ने दूरियांनू कटाके आवा जाई दी सुविदानू इक मिवेकला ते क्रांती का रिमोड देता किन्ने कट समय विचे रेल यात्रियांनू मंजल ते अपड़ादन दिया। रफ्तार किते तेज फासले कट गए ने पर मना विचलियां विथां दा खपा वद्दा जा रिया। मनुख दा मनुख नल रिष्ता बिल्कुल फिकात एक दूसरे दे प्रती हुंगारा मठा। ज जोश चाते खलूस चेयां पावनावांता मनुखी वतीरे दी मैफिल विच्चों लोपी होगी यां लग दिया। गड़ियां वतान कूलित होन करके उना विच ठंडे खुंदिया। पर मनुखी सुबा विच मुकाबलतन गर्मी ते तलखी दा बोल बाला आमी वेकरनू मिल जांगे। आजकल रेल्वे स्टेशन ते पीड़ दा कोई अंतने। काफी स्वारियां ता गड़िदी सीट करों ही राकमी कराके तुर्दियां। ओथे कोई स्टेशन मास्टर ता की किसे नू वेखेगा बंदा आपी इन्ने कट वेच गवाट्या इकल्ना ते उदास्ट्य मैसूस करगा। गड़िदी उडीक वेच बेंदी थांदी तंगी हो जानीं आम वरतारा। पुराने वेळयां वाली अपनात दी थां हुन बेरुखी या पोता पीती खुद गर्जी ने केर लेगे। असीन पेड ते शोर वेच खड़े बंदे लें अपने अंदर नाल समव पादर चाके इस परकिर्यानों कोई अर्थ पूरन रंगत परदान कर सकना इक नाम मुम्केन जे अकारज बन चुका। उन्ज अपने देश ती तकनिकी त्रक्की दी हद्वे केस्ते मानूंगी मैसूस होन लगदें ते नाली दंग वी रह जाईदें। सारियां उक लग्द सु हुलताले शुकर गुजार हुन्दे हुए जी असी वी जिम्यवार नागरक वाले फॉर्ज अदा करियेता साड़ी देश ता म्यारूसी तरंदा बांचायेका। जिस्ती चर्चा असी आमी विक्सत देशां दे सुबंदच सुन देते कर दे रंदेया। ए बाहु भी जा अन्जाने विच ओहो गडियां ते ओहो ठेले ओ साद मुरादे रौनक मेली जित्थों कोहां दूर चमेले तन्वाट। अगला लेख है हरगुण निक्की फिकरांटेर। हरगुण नो इस जहां ची पैरतर्यां जी पामे सत्म ही नहीं होए नहीं। पर इंज जापता जिवियोंने इन्नेकु समय विची दुनियां दे बेशुमार रंग वेख लें हों। आम तौरते तव प्रसान मुद्रा वेची नजरी बन दिया। पर कदे खबरे केड़े मसलियां ते चिंतन करन लग दिया कि एक दम गंबेर हो जान दिया। कुछ सोचके एकदम पुच्छन लगे। प्यान जी में ता तो अड़ासु बाद जान दे होई वदाई दे देती। वर्ना लोकी कुड़ी दी वदाई दे होत बुरा मुनाला लेले। तुसी ता बुरा नी मुनाया न? तुसी प्यान जी बहुत चंगा केता है मुबारक द के आसी बहुत शुकर गुजारा इननी प्यारी बच्ची में लन देले। हर गुण ने माननाल अपने नानी मावाल वेख्या उसोखी दे स्रख्यत मैसूस करन लगे। कुछ दिना बाद उना देकारेकं गुटन प्यान जी आए हर गुण ना वल वेख्ये की खुशी नल मुस्कुराई उनाने हर गुण दे जनमदी वदाई देती चदो नानी नाल गलं का रेस संत हर गुण नानी दी गुद्धी चिबैकी गल नलो ना वल वेख्या maior कि दी दव्या होयां कुछ साल हो गया संद। पर अलाद कोई नी सी। दा ख्याल आगया। उस सेथ सुभाई बोल पें। पेंजी होने ता तुसी मैनू दो त्री दिव दाई दे के हटेव। ते नाले तियां कुछ एमें दियाने। हर गुंदे नानी माधियां पावनावनू भूछ थेस पंची सी। उनानू इस टिपनी वेच अपनी दो त्री दिवी हेठी मैं सूसुई। पेंजी अपावी ता किसे दियां तियां यां। जरा सोचोई कौरत दे बगायर कार। ये ता साधी शान ने। राजी खुशी रहां। ये आक्के उनाने अपनी दो त्री वल मुस्करा के वेख्या। हर्गुन आंटी दी गल सुनके उदास्टीत हो गई सी पर उने नानी दे मून आलाप्रा निकाजा हाथ छवाया। उनोनू मैं मान आंटी दी अंगल्लांच कोई रुची नही सी रही। इनेनू बारों सडकतों कोई वान बहुत शोर करदा लंक्या। हर्गुनिक दम त्रबक के रोण लगते। नानी माने उनू थप थप आके होसला देके चुप करवाया। कदे कितों कोई पटाका जोर ती चलन्दी अवाजवी हर्गुन नू बेचैन करदन्दी सी। बार बगी चीच बेव फिकर कुम्दियां चिडियां दावी एन हर्गुन दी तरा इंज शांती पांग होन अलत्रा निकल जांदा सी। ते उन्ना वी चाटू उड़के उत्थे लगे करुखुच लुकंदी करने। ये नजारा वेक हर्गुन निम्मों चूनी होके सोच दी। जडा शोर कन्नानू एन्ना तांग करे पतानी क्यों करदे न। इक दिन हर्गुन दे ममी कोणू थोन नेडई रंदे सीमा अंटी आये। उना दी दो साल दी बेटी डेजी वी नालाई सी। उना दी खोर वी बेटी सी डेजी नालो वड़ी। हर्गुन दे डेजी नू ता एक दूसरे दी संगत बहुत पाली। दो वे आपो अपनी पाशाच गलाँ वी करन लागते हैं। डेजी जो वी बोल दी सी हर्गुनों दा हुंगारा जरूर पर दी सी। सीमा ने हर्गुन दे ममी नाल अपनी यां दो बेटी यां दे बारे बड़े चा ते मान नाल गलां की सांजी यां की तियां। इना दे पापा आपते ने अपने कोई कसरनी छड़नी इना दे पालन को संवीच। अजे यां उसारू बातां दे परबावतों हर्गुन दे डेजी वी अपे जिना रह सकें। दोहां दे चेर यां दे रोणका गई सी। दोहां बीभियां ने तियां बारे कोई कई अर्थ पूरन ते उत्षा जनक टिपडियें गीतें। उना दी वार्तालाप विच्चों तियां प्रती मो डुल-डुल पहरे आसी। हर्गुन दे नानी जीवी इस चर्चाज पूरी तरन शामल सां। उप पुरोकत सारी अंगल्लां सतका नानी मा होरां दी बैठक ता जमें सोने ख्यालां दी रोष्णी नाल जग्मक करन लागते ही। ते एक नवेकली में चार चोफेरे पसर गे। अचानिक पताई न चल्या, कदो उना दी बैठक वेच बारों तू आणा शुरू होग्या। हर्गुन दे नानी जी बार जाके वेक की आये ता दस्ते के उना दे सामने किसे कार दे माली ने बार पत्यां दे टेर नुवादलाई होई सी। होले होले तू आइन ना हो गया कि उस कम्रे वेच बैणा ओक्खा ओला। दूजे पास से जाके जदो बैठे था हर्गुन ने कुछ शांत होके अपनी से ली डेजी वल वेख्या ते उस रहात पकड़के अपनी पाशाच बोली गू गू अगू ममम। इंज परतीत होया जवियोंने डेजी नुवाख्या। डेजी अपन वड्डे होके न वड्डेयां वल्लों हाला ते वातावर्ण च पाए गये वी गाडानों सुधारंदी कोशिश जरूर कराएंगे। डेजी ने गलपूरी समझ लई वोवी अगू अपनी पाशाच जाकती। पक्का हाल्डून पक्का। सुगों होर्णान वी नाल्डरल लमाले। दन्वाद।